आपको क्या लगा मैं न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए लाई हूँ? बिल्कुल नहीं। आज के सारे DIYs हम बनाने वाले हैं इस न्यूज़पेपर को यूज़ करके। तो देखते हैं कैसे DIYs बनकर निकले हैं। अगर आपको Craft की वीडियोस पसंद आती है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, ताकि जैसे ही मैं नई वीडियो डालूं आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो।
हमें चाहिए होगा बहुत सारे न्यूज़पेपर। तो मैंने न्यूज़पेपर को इस तरीके से फ़ोल्ड करके छोटे-छोटे पीसेस में डिवाइड कर लिया है। अब एक एक पीस को लेके आपको इस तरीके से रोल करना है। तो रोल करने के लिए मैं यहाँ पर खाली रिफ़िल का यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से मैंने काफ़ी सारे पेपर रोल्स रेडी कर लिए थे, तो काफ़ी ईज़िली ये रोल्स बन के रेडी हो जाते हैं। इसके बाद मैं ले रही हूँ ये मिठाई का डब्बा। तो अंदर वाले हिस्से को मैंने अभी साइड रख लिया है। अब इसमें पहले से ही मार्किंग हो रखी थी तो मैंने उसी के हिसाब से कट कर दिया है। अगर आपके डब्बे में इस तरीके की मार्किंग ना हो तो आप स्केल से मार्क करके इस तरीके से कट करके निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपका एक फ्रेम जैसा रेडी हो जाएगा। इसी तरीके से मैंने दूसरे वाले डिब्बे का भी निकाल लिया था। अब इसके जो एजेस हैं उनको क्लीन लुक देने के लिए मैं यहाँ पर मास्किंग टेप का यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह न्यूज़पेपर भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने चारों तरफ में मास्किंग टेप लगा दिया था। तो हमारे जो भी एजेस हैं फ्रेम्स के वो काफ़ी ज़्यादा अब नीट लगेंगे। तो इसके बाद हमने जो रोल्स रेडी किए थे उनको स्टिक करना है। तो यहाँ पर मैं डब्बे के हिसाब से मार्क कर कर के कट करके इसे स्टिक कर रही हूँ। तो आप अपने हिसाब से रैंडमली किसी भी डायरेक्शन में इन स्टिक्स को स्टिक कर सकते हैं। बेसिकली हमें डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शंस में लगाकर इस पूरे डब्बे को फिल करना है। तो इस तरीके से मैंने दोनों बॉक्सेस को रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर मैं इसे स्प्रे पेंट से पेंट कर रही हूँ। तो ब्लैक स्प्रे पेंट लेकर आपको पेंट करना है। आप इसकी जगह एक्रेलिक पेंट का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमारा ये DIY रेडी हो जाएगा। नेक्स्ट DIY के लिए मैं इस केक बेस का यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने इसकी ऊपर वाली लेयर को निकाल दिया था। अब जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसे भी सीज़र की हेल्प से निकाल दिया था। तो ये हमारे पास एक सर्कल रेडी हो जाएगा। पेपर पे मैंने सेम सर्कल बनाकर इस तरीके से इसके दो सेमी सर्कल निकाल लिए थे। तो मैंने कटर की हेल्प से काफ़ी इजीली कट हो जाता है। तो इसके बाद जो इसके एजेस थे उनको क्लीन करने के लिए मैं यहाँ पर सैंड पेपर का यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से मैंने इनके सारे एजेस को क्लीन कर दिया। अब जो हमने पेपर रोल्स बनाए थे तो उनको हमें स्टिक करना है।
तो सबसे पहले मैं इनके प्लेसेस की मार्किंग कर लूँगी। तो इस तरीके से ये सारे इक्वल डिस्टेंस पे पेस्ट होंगे। तो सबसे पहले मैंने सारे मार्क्स कर लिए और उसके बाद मैंने इन्हें फेविकॉल की हेल्प से स्टिक कर दिया था। अब कुछ स्टिक को मैंने सेंटर में कट करके दो पार्ट में डिवाइड कर लिया था और इन सारे स्टिक्स के सेंटर में इनको इस तरीके से स्टिक कर दिया था। इस तरीके से हमारा ये बेसिक स्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। अब इसी तरीके से मैंने दूसरे वाले पार्ट को भी रेडी कर दिया था। दोनों को रेडी करने के बाद मैंने इन्हें ब्लैक स्प्रे पेंट से पेंट किया और इसके बाद जो हमारे पास आ, सिल्वर कलर वाला बॉक्स में से निकला था उसमें से मैंने एक सर्कल कट कर लिया था और उसे फिर से सेमी सर्कल में कट करके निकाल लिया था। सेमी सर्कल में कट करने के बाद मैंने इनके सेंटर में इस तरीके से इनको स्टिक करना है आपको और इसके बाद हमारा ये वाला भी Diy बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। नेक्स्ट Diy के लिए मुझे थोड़े बड़े रोल्स चाहिए थे तो मैंने दो रोल्स को इस तरीके से फेविकॉल लगाकर स्टिक कर लिया था। तो इससे आपको इसकी लेंथ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब मैंने जो भी रोल्स रेडी करे थे उन्हें इस तरीके से रैंडमली मैं स्टिक कर रही थी और हमें इस तरीके से स्टिक करना है कि सारे जो रोल्स हैं वो एक दूसरे के साथ अटैच रहे। तो इस तरीके से मैंने एक बेसिक सा स्ट्रक्चर रेडी कर लिया था। अब यहाँ पर जो हमारे सेंटर में से कार्डबोर्ड निकले थे उसमें से मैंने दो डिफरेंट साइजेस के सर्कल कट करे और उसे फिर से रैंडमली जहाँ पे मुझे अच्छा लग रहा था वहाँ पर मैंने इन्हें स्टिक कर दिया था। स्टिक करने के बाद मैंने इसे ब्लैक स्प्रे पेंट से पेंट किया और हमारा ये वाला Diy भी बिल्कुल रेडी हो जाएगा।
आई होप आज के सारे DIYs आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जैसे ही मैं नई वीडियो डालूं आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।